Hello friends, Makefoodeasy.com में आपका स्वागत है और आज हम बनाने जा रहे हैं आपकी, मेरी और सबकी पसंद का गाजर का हलवा। गाजर का हलवा सर्दियों में सबसे ज़्यादा बनाया जाता है क्योंकि इस वक्त गाजर जो है वो बहुत ही अच्छी आती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं गाजर का हलवा। लेकिन हम कुछ चीज़ों का ध्यान रखेंगे जिससे गाजर का जो हलवा है वो हमारा बहुत ही स्वादिष्ट बने और बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी के साथ हम इसको बनाएंगे। गाजर का हलवा बनाने के लिए आप यहाँ देख सकते हैं मैंने एक किलो गाजर ली है और मैंने इनको पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम सबसे पहले जो गाजर का टॉप पार्ट है इसको इस तरह काट देंगे और सभी गाजरों को हम पीलर से पील कर लेंगे। सबसे पहले हम पील करेंगे और उसके बाद हम इसे ग्रेटर से ग्रेट करेंगे। ये आप देखिए गाजर जो है हमने इसका छिलका जो है हटा लिया है। इसी तरह हम सारी गाजर का छिलका हटा लेंगे और ग्रेटर से आप देख सकते हैं जो ग्रेटर का बड़ा वाला पार्ट है ये, इससे हम इस तरह से एक साइड से इसको ग्रेट करेंगे। जैसा मैं आपको हमेशा बताती हूँ, एक साइड से ग्रेट करने से जो आप रेशे देखेंगे, आप देखिए ज़रा, ये बहुत ही अच्छे तरीके से आते हैं। तो सारी गाजर को हम इस तरह से छीलकर ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं सारी गाजर को मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया है। एक किलो गाजर को ग्रेट करने में तकरीबन हमें पाँच से सात मिनट का टाइम लगेगा। गाजर तो ग्रेट कर लिया है और आप यहाँ देखिए मैंने गैस पे एक लीटर फुल क्रीम वाला milk वाला दूध है ये, वो हमने गैस पे रख दिया है। सबसे पहले हम इसे अच्छे से एक बार बॉईल होने देंगे और बॉईल होने के बाद हम गाजर को इसमें, जो हमारी ग्रेटेड गाजर है, इनको इसमें डालेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया था, कुछ टिप्स मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी जिससे आपकी गाजर का हलवा बहुत ही लजीज बनेगा। तो जितना हमने गाजर की क्वांटिटी ली है उतनी बिल्कुल रेशो में हमें दूध की क्वांटिटी ली है। जैसे कि हमने एक किलो गाजर ली थी तो हमने एक किलो ही फुल क्रीम वाला milk भी लिया है। इसे कंटिन्यू हम इसलिए चला रहे हैं कि जिससे थोड़ा सा जो बॉईल है वो जल्दी हो जाए हमारा। दूध बॉईल होना शुरू हो गया है तो इसमें हम जो ग्रेटेड गाजर हैं डाल देंगे। ध्यान रखिएगा डालते वक्त थोड़ा सा ऊपर से डालें, ज़्यादा ऊपर से भी नहीं, अदरवाइज़ दूध बहुत गर्म है, आपको इसके छींटे लग सकते हैं, इसलिए थोड़ा केयरफुली होके आप इसमें डालें सारी गाजर। और अब हम इसको चलाएंगे।
अब हमें इस मिक्सचर को तब तक चलाना है जब तक कि बिल्कुल ये अच्छे से पूरा जूस जो है इसका और दूध जो है, गाजर में से जो जूस निकल रहा है और दूध है, ये अच्छे से बिल्कुल ड्राई ना हो जाए। बस ये ध्यान रखिएगा कि नीचे कढ़ाई में तली पर ना लग पाए, इसलिए आप बीच-बीच में इसे पाँच-पाँच मिनट में बिल्कुल आप इसको मीडियम फ्लेम पर करके इस तरह इसको पाँच-पाँच मिनट में देखते रहे कि कभी ये नीचे तली पर ना लग जाए। ये आप देख सकते हैं दूध जो है अच्छे से मिक्स हो चुका है और हमारा ये इस कंसिस्टेंसी में हमें ड्राई चाहिए अभी। और अब हम इसमें डालेंगे 150 ग्राम mawa. आप mawa को दो तरीके से डाल सकते हैं, आप चाहें तो पहले इसको रोस्ट करके फिर डाल सकते हैं, लेकिन मेरे घर में तो क्या है, हलवा सबको इतना पसंद है कि जल्दी ख़त्म हो जाता है। लेकिन अगर आप हलवे की लाइफ को थोड़ा बढ़ाना चाहते हैं तो आप जब mawa डालें तो पहले उसे रोस्ट करें और फिर इसमें ऐड करें। अब हम इसको मावे सहित अच्छे से मिलाएंगे और फिर वही मीडियम फ्लेम पर तकरीबन सात, पाँच से सात मिनट के लिए इसको इसी तरह चलाएंगे, जिससे mawa जो है वो इसमें अच्छे से मिल जाए। ये देखिए mawa जो अच्छे से मिक्स हो चुका है। और अब हम इसमें डालेंगे 2 tbsp देसी घी। ये आप ज़रूर डालिएगा, इससे जो हलवे का टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है। गाजर का हलवा हर घर में बहुत अलग-अलग तरीके से बनाया जाता है, लेकिन अगर आप इस रेसिपी से बनाएंगे तो आप देखिएगा आपका गाजर का हलवा बहुत ही खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। अब हम इसे तकरीबन घी डाल के पाँच मिनट के लिए इस तरह भूनेंगे, बिल्कुल चलाते हुए। ये आप देखिए मैंने घी डाल के पाँच मिनट तक हलवे को अच्छे से भून लिया है। और अब हम इसमें मिलाएंगे चीनी। हम इसमें चीनी डालेंगे 100 ग्राम। अगर आपके घर में ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप थोड़ा चीनी की मात्रा बढ़ा सकते हैं, पर गाजर बहुत मीठी होती है इसलिए चीनी की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा मत डालिएगा। 100 ग्राम इस रेशो के लिए बिल्कुल परफेक्ट है, तो आप इतनी ही डालें। अच्छे से मिलाएंगे। देखिए चीनी डालने के बाद आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ा लिक्विड हो गई है। तो अब हम इसे वही मीडियम फ्लेम पर तब तक इसे अच्छे से मिलाएंगे चीनी को इसमें जब तक अच्छे से ड्राई ना हो जाए। चलाते हुए मिलाएंगे और चलाते हुए जैसा मैं आपको हमेशा बताती हूँ इस तरह साइड साइड से भी आप बिल्कुल ध्यान रखें, अदरवाइज़ क्या होता है साइड में लगा रह जाता है। तो आप इसे साइड से इस तरह हटाते रहें।
ये देखिए, चीनी भी इसमें अच्छे से मिल चुकी है। और आप यहाँ देखिए, मैंने पाँच बादाम और पाँच काजू इस तरह से कट कर लिए हैं। और आप इसकी क्वांटिटी का ड्राई फ्रूट्स की बढ़ा भी सकते हैं और घटा भी सकते हैं आपकी पसंद के अनुसार। मैंने केवल इतनी सी क्वांटिटी ही ली है। और अच्छे से मिलाएंगे इसे, तकरीबन दो मिनट के लिए मिलाएंगे, जिससे काजू बादाम थोड़े इसमें अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। ड्राई फ्रूट्स आप और भी इसमें मिला सकते हैं, अगर आपके घर में किशमिश खाना पसंद करते हैं तो किशमिश भी मिला सकते हैं आप इसमें। ये आप देख सकते हैं साइड में बिल्कुल घी छोड़ना शुरू कर दिया है। ये इंडिकेट करता है कि जो हमारा हलवा है वो प्रॉपर वे में बिल्कुल सिक चुका है। और अब हम इसमें चार से पाँच इलायची ली हैं, जिनको इस तरह से क्रश करके हमने इसके दाने निकाल लिए थे मैंने, तो इस तरह क्रश करके हम डाल देंगे। अगर आपके पास इलायची पाउडर हो तो आप इलायची पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, हाफ टेबल स्पून। और मिलाएंगे इसको। इलायची से हलवे में बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। अब हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे एक दूसरे बर्तन में निकालेंगे। इसमें इसमें बिल्कुल इसको नहीं रखे देना है हमें, क्योंकि अदरवाइज़ इसका जो कढ़ाई है वो बहुत गर्म है, जो कढ़ाई की तली है तो हलवा आपका लग सकता है, इसीलिए आप तुरंत ही इसे दूसरे बर्तन में निकाल लें। बस कुछ ही चीज़ें आप रेशो का बिल्कुल ध्यान रखें तो आपका हलवा बहुत ही अच्छा बनेगा। ये रेसिपी थोड़ा सा जो टाइम टेकिंग तो है, थोड़ा टाइम ज़्यादा लेती है, लेकिन हलवे का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आएगा आपको और आपके घर में सबको बेहद पसंद आएगा। ये देखिए हलवा बनकर तैयार हो चुका है और इसकी गार्निशिंग हम कर रहे हैं। ये मैंने थोड़ा सा mawa लिया है इसकी गार्निशिंग के लिए और आप देख सकते हैं चारों ओर लगा दिया है। और हम इसमें इस तरह से काजू और बादाम की गार्निशिंग भी कर देंगे। ये आप देख सकते हैं हमारा स्वादिष्ट गाजर का हलवा बनकर तैयार हो चुका है। आप इस रेसिपी से एक बार गाजर का हलवा ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएं कि आपके घर में सबको ये रेसिपी कैसी लगी और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन प्रेस करें, जिससे जब भी मैं कोई रेसिपी अपलोड करूँ वो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तब तक के लिए good bye and take care. Next recipe के साथ हम जल्द ही मिलेंगे।